दोस्तों, आप लोग अपने बालों को काला, घना, लंबा और सिल्की शाइनी बनाने में क्या करते हैं, केमिकल वाली चीज़ों को इस्तेमाल करते हैं। उससे क्या होता है, आपके जो बचे खुचे बाल हैं वो भी सफ़ेद हो जाते हैं, साथ ही साथ बालों का झड़ना स्टार्ट हो जाता है और बालों में रूखापन आ जाता है। आपके जो बाल हैं बिल्कुल दो मुँहे हो जाते हैं, झाड़ू जैसे बाल पतले हो जाते हैं और बालों में क्या हो जाता है, डैंड्रफ हो जाता है। तो आज का जो मैं नुस्खा आपको बताऊंगी, इस नुस्खे से आप अपने बालों से जुड़ी कोई भी प्रॉब्लम है सब खत्म कर सकते हैं और आप अपने बालों को काला, घना, लंबा, मोटा, सिल्की शाइनी बना सकते हैं। नुस्खा तैयार करने के लिए सबसे पहली सामग्री आपको लेना होगा, ये है दोस्तों जिंजर यानी कि अदरक। ये जो अदरक होता है हमारे बालों को क्या करता है, नए बालों को उगाने में मदद करता है, बालों की ग्रोथ अच्छी कर देता है और बालों को जड़ों से मजबूत बनाता है। तो आपको क्या करना है, दो इंच का टुकड़ा अदरक का ले लेना है और अदरक को अच्छे से पानी से धोइए ताकि इसकी धूल मिट्टी गंदगी सारी निकल जाए। अब इसको हम क्या करेंगे, ग्रेट कर लेंगे यानी कि कद्दूकस कर लेंगे, या फिर आप इसका पेस्ट भी बना सकते हो। दोस्तों एक आपसे रिक्वेस्ट है, वीडियो पसंद आ रही हो तो प्लीज़ लाइक कर देना, दोस्तों मैं शेयर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना अगर आप न्यू हैं तो। सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है, लेकिन मुझे पता चलता है कि आप लोगों को क्या पसंद आ रहा है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने अदरक को अच्छे से ग्रेट कर लिया है। और आप सभी लोग वीडियो किसकी देख रहे हैं, beauty tips Namrata की, तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अदरक को मैंने ग्रेट कर लिया है। अब दूसरी सामग्री आपको चाहिए, ये है दोस्तों लहसुन यानी कि गार्लिक। अब आप सोच रहे होंगे कि ये जो लहसुन है इसको हम लगाएंगे तो इसमें अ-, अजीब टाइप की स्मेल आएगी, तो आप घबराइए नहीं, उसका भी मैं तरीका बताऊंगी आपको। सबसे पहले आपको क्या करना है, चार से पाँच कली लहसुन की लेनी है और इसका छिलका निकाल करके इसको भी ग्रेट कर लीजिए। अब अगर आपको एलर्जी है लहसुन से या आप पसंद नहीं करते हैं तो इसकी जगह पर आप ले सकते हैं प्याज यानी कि ऑनियन। आप लहसुन नहीं लेना चाहते हैं तो प्याज ले सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ये लहसुन और प्याज में दोस्तों क्या होता है, सल्फर। तो फिर आप चाहे लहसुन इस्तेमाल करिए या फिर प्याज। तो लहसुन में होता है सल्फर, सेलेनियम, ये हमारे बालों को जड़ों से मजबूत बनाता है, साथ ही साथ बालों को टूटने झड़ने से रोकता है और बालों में ये क्या करता है, एंटीबैक्टीरियल तरीके से काम करता है। बालों के स्कैल्प में जो गंदगी हो जाती है, धूल मट्टी हो जाती है और उनसे जो बैक्टीरिया पनपने लगते हैं, उन बैक्टीरिया को भी ये पनपने नहीं देता है और बालों की लंबाई को ये तेज़ी से बढ़ाता है। तो आप चाहे लहसुन इस्तेमाल करिए इसके साथ में या फिर प्याज, मैंने ऑप्शन दे दिया आपको। अब यहाँ पे दोनों चीज़ों को मैंने ग्रेट कर लिया है। अब इसको हम करेंगे एक कटोरी में और अब इसमें डालेंगे हम अगली सामग्री।
अगली सामग्री दोस्तों ये है तेल। यहाँ पे मैं सरसों का तेल ले रही हूँ। आप चाहें तो इसकी जगह पर आप नारियल का तेल भी ले सकते हो, तिल का तेल भी ले सकते हो, इसमें से कोई सा भी तेल आप ले सकते हो। यहाँ पे मैं सरसों का तेल ले रही हूँ। तो आपको क्या करना है, पाँच से छः चम्मच आप इसमें सरसों के तेल यानी कि mustard oil इसमें डाल दीजिए। तेल डालने के बाद में इसको अच्छे से मिक्स करें। आप इसी तरीके से थोड़ा ज़्यादा सा भी बना सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो मुझे यहाँ पे थोड़ा सा तेल कम लग रहा है तो मैं क्या करूँगी, इसमें थोड़ा सा तेल और भी ऐड कर दूँगी। तो ये देखिए, मैंने करीबन दो से तीन चम्मच इसमें तेल और डाल दिया है। अगर आप कप से नापेंगे तो आधा छोटा कप इसमें तेल आपको डालना है। अब हमें क्या करना है, इसको ऐसे ही धूप में रख देना है। या तो आप किसी, इसे किसी डिब्बी में भर करके धूप में रख दें, या फिर ऐसे ही किसी चीज़ से ढक करके इसे धूप में आप रख दीजिए। तो मैं यहाँ पे आपको दिखाने के लिए प्लेट इसमें ढक रही हूँ। तो आपको क्या करना है, अगर आपके यहाँ धूप आती है तो इसको आप धूप में भी इस तरीके से ढक करके रख सकते हो। ये प्लेट थोड़ी भारी है तो इसको मैंने आपको बताने के लिए यूज किया है। आप इसमें क्या करें, कोई जाली वाली छलनी या फिर आप इसके ऊपर कोई कपड़ा सा ऐसे बांध दीजिए, डाल दीजिए, ताकि इसमें धूल मिट्टी न जा सके। और इसे आप सुबह से लेके शाम तक इसको रख दीजिए बना करके पूरे दिन के लिए, और शाम को इसको छान लेना आप। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने इसे पूरे दिन धूप में रख दिया था। अब अगर आपके यहाँ धूप नहीं आती है तो आपको क्या करना है, तो ये देखिए मैंने धूप में रख दिया था, अब मैं इसको छान ले रही हूँ। तो अगर आपके यहाँ धूप नहीं आती तो इसे डबल बॉयलर मेथड से इसको आप पका लेना। तो आप क्या करना है, आपको एक बर्तन में पानी ले लेना है और उस पानी को उबलने में, यानी कि जब गर्म हो जाए तो उसके ऊपर इस कटोरी को रख देना और रख करके करीबन पाँच मिनट के लिए इसको पका लेना। ये तेल आपका तैयार हो जाएगा। अब आप देख सकते हैं ये हेयर मास्क आपका बन करके बिल्कुल तैयार हो चुका है। दोस्तों इसमें मिनरल्स, विटामिन्स, बहुत सारे पोषक तत्व आ चुके हैं इस तेल में, और इस तेल को कोई भी लगा सकता है। अगर घर में बच्चे हैं, बड़े हैं, बूढ़े हैं, कोई भी इसको लगा सकते हैं। यानी कहने का मतलब है आपके बालों से जुड़ी एक भी समस्या नहीं रहेगी, जड़ से ख़त्म हो जाएगी। आप इसे बालों की जड़ों में, बालों की लेंथ में, पूरे बालों में अच्छे से लगाइए और लगा करके दस मिनट के लिए मसाज करिए और उसके बाद में इसको छोड़ दीजिए। अगर आप रात में सोने से पहले लगा रही हैं तो आप इसको रात भर के लिए छोड़ देना, छोड़ सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर आप रात भर नहीं रख सकते हैं तो आप इसको अपने बालों के धोने से पहले दो घंटे पहले आप इसे ज़रूर लगाएं, ठीक है। दो से तीन घंटे इसे ज़रूर छोड़ना, मैं तो बोलूँगी इसे रात भर के लिए छोड़ देना तो ये अच्छे से काम कर पाएगा। आप देखना कुछ दिन के प्रयोग से आपके जो बाल हैं नेचुरल तरीके से काले घने लंबे सिल्की शाइनी हो जाएंगे। तो आप इसको दो घंटे के लिए छोड़िए या रात भर के लिए छोड़ दीजिए और उसके बाद में आपको क्या करना है, किसी भी माइल्ड शैम्पू से आप अपने बालों को साफ कर लीजिए। इस तरीके से इस तेल को आप अपने बालों यानी कि इस हेयर मास्क को आप अपने बालों में जब भी अपने बालों को धोने जाएं इसको इस्तेमाल करिए।
आप इसे कम से कम हफ्ते में दो बार ज़रूर इस्तेमाल करें। आप देखना कुछ दिन के प्रयोग से ही आपके बाल काले, घने और मजबूत, यानी कि बालों का झड़ना ही रुक जाएगा। अगर आपके रूसी है तो वो भी आपकी ख़त्म हो जाएगी। इन्फेक्शन, जो धूल मिट्टी गंदगी से इन्फेक्शन होता है, उससे हमारे बाल झड़ने लगते हैं, टूटने लगते हैं, वो भी आपका सही हो जाएगा। आप देखना आपके बालों की कैसे जड़ें मजबूत होती हैं, आपके बाल किस तरीके से नए बाल उगने लगेंगे, जिससे कि आपकी पतली चोटी मोटी चोटी होने लगेगी। और इस तेल को आप किसी भी डिब्बी में भर करके रख लीजिए, ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। जब आप इसे पका करके बनाएंगे तो ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। इसे आप आराम से पंद्रह दिन तक स्टोर कर सकते हो। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करना, दोस्तों में शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मैं मिलती हूँ नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।